देखिए, आप देख रहे हैं कि इस समय देश में किसानों का आंदोलन चल रहा है। किसान जो कि अन्नदाता है और ऐसी सर्दी में खुले आसमान के नीचे सड़कों पर पिछले दो महीने से अपनी न्याय संगत मांगों को लेने के लिए शांतिपूर्ण ढंग से धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। आप कल्पना कीजिए कि ऐसी सर्दी में और बीच में बरसात भी हुई दो तीन दिन, ऐसी सर्दी में खुले आसमान के नीचे रात बिताना कितना मुश्किल है। लेकिन वो किसान आंदोलन इसलिए कर रहे हैं कि वो जानते हैं कि आज भले ही कुछ दिन कष्ट में रह लें, लेकिन अगर आज उन्होंने अपनी बात नहीं कही, आज अपना आंदोलन नहीं किया, तो आने वाली पीढ़ियों के लिए उनके पास ज़मीन नहीं बचेगी। इसलिए किसान आंदोलन पर है और उनकी मांगें बिल्कुल जायज़ हैं। लेकिन सरकार केवल उद्योगपतियों को फायदा पहुंचाने के लिए अपनी हठधर्मिता के चलते किसानों की बात नहीं मान रही। किसानों का कहना है कि तीनों कृषि बिल वापस किए जाए, जो एमएसपी सरकार निर्धारित करती है वो एमएसपी मिलना सुनिश्चित हो किसानों को, ये कानून सरकार लाए। लेकिन सरकार इस तरह की कोई बात ही नहीं मान रही और बात वार्ता पे वार्ता करके बुला के केवल आंदोलन को लटकाना चाहती है, बढ़ाना चाहती है कि ये लोग कमजोर पड़ जाए। लेकिन किसान बहुत मजबूत है, कमजोर नहीं पड़ेंगे। और इसी क्रम में समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय अखिलेश यादव जी ने भी लगातार किसानों के आंदोलन में समाजवादी पार्टी के लोगों से आह्वान किया कि किसानों के आंदोलन में साथ दें। इसी क्रम में हम लोगों ने पहले सात दिसंबर को, आठ दिसंबर को और चौदह तारीख को भी आंदोलन किए, जिसमें आप लोगों को मालूम है पुलिस ने हम लोगों की गिरफ्तारियां की, लेकिन हम लोग भी डरने वाले नहीं हैं। और चूंकि जो 26 जनवरी को किसानों ने दिल्ली में ट्रैक्टर रैली निकालने का ऐलान किया है, उसी क्रम में समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय अखिलेश यादव जी ने भी समाजवादी पार्टी के साथियों से आह्वान किया है कि पूरे प्रदेश में प्रत्येक जनपद में प्रत्येक तहसील पर समाजवादी लोग किसानों के साथ ट्रैक्टरों पर राष्ट्रीय ध्वज लगाकर ट्रैक्टर रैली निकालेंगे और ये रैली बड़े पैमाने पर निकलेगी।